अगर आपको बजार जैसे सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी गुलाब जामून बनाने हैं तो आप एक बार इस रेसिपी को जरूर फॉलो करें बिना ताम जाम या बिना किसे स्पेशल इंग्रेडेंट के घर की चीजों से बनाएंगे और स्वाध ऐसा कि लोग आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे चीनी डालेंगे चीनी गुलाब जामून में मिठास बना के रखेगा फिर हम डाल देंगे इसमें तीन चमच सूजी तो यहाँ पर बारिक वाली सूजी का इस्तमाल करें फिर हम इसमें डाल देंगे एक चोथाई छोटी चमच बेकिंग पाउडर और इसके साथ दो चुटक मतलब एकदम चोटी वाली चमच से ने ऐसे दो चुटकी खाने वाला सोडा या बेकिंग सोडा डाल दें मिला दें सबको पिसी वी चीनी की जगह न आप इसमें कंडेंस मिलका भी इस्तमाल कर सकते हैं उससे गुलाब जामून और भी ज़्यादा अच्छा बनता है कंडेंस मिलक सबके पास अवेलेबल नहीं होता है इसलिए मैंने यहाँ पे पिसी वी चीनी का इस्तमाल किया है और इसके बाद हम क्या करेंगे ने इससे ऐसे गून लेंगे रगड़ अगड़ के और इसके बाद ऐसे छोटे छोटे गुलाब जामून के बॉल्स बना लेंगी इसे बनाते वक्त आपको एक बाद का ध्यान रखना है कि इस पर क्रैक्स नहीं आनी चीए अगर इसके उपर क्रैक्स देख रहा है मतलब डो हमारा अच्छे से गुन्दा हुआ नहीं है तो आप उसे वापस ऐसे मिक्स करके और हथेलियों से मतलब पाम के हिस्से से ऐसे रगड़े तभी ये स्मूध होगा तो यहाँ पर मैंने गुलाब जामून बना लिये हैं और 200 ग्राम पनीर से हमने इतने सारे गुलाब जामून बना है तब हम चलते हैं से फ्राइ करने का प्रासेस में तो उसके पहले क्या करते हैं हम चाशनी बना लेते हैं तो एक पैन में एक कप चीनी ले ले और इसमें हम डाल देंगे डेड़ कप पानी पानी का इस्तमाल ज्यादा करना है क्योंकि चाशनी ना हमें बहुत काड़ी नी बनानी है चाशनी थोड़ी पतली रखनी है तब ही वो गुलाब जामुन के अंदर तक जाएगा तो इस पैन को मैं क्या करते हूं कि गैस के दूसरे साइट शिफ्ट कर देती हूं ये धीमी आच पे पकता रहेगा तब तक हम गैस के इस सैट गुलाब जामुन को फ्राई कर लेते हैं तो इसे फ्राई करने के लिए आप तेल या घी किसी चीज़ का इस्तमाल कर सकते हैं घी म तेल जब हलका गरम हो तभी गुलाब जामून डाल लिए देखिए बबल से आप समझ सकते हैं कि तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं है अगर तेल बहुत ज़्यादा गरम है तो तुरंत ऊपर की लेर ब्राउन हो जाएगी और वो अंदर से पकेगा नहीं तो हमने यहाँ पर डो में बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर डाला है जिसकी वज़े से गुलाब जामून का साइब बढ़ा होगा जब आप इसे फ्राई करेंगे तो तो यहाँ पर चमझ से आप इसे गोल गोल घुमाते रहें पलटना इसमें नहीं है बस चमझ को ऐसे चार तो यह हर तरफ से बराबर कलर आएगा यह दिखे तो यह हमारा गुलाब जामून का एक सेट जो है वो बन के तियार है तो इसे मैं निकाल लेती हूं तो आप इसे डारिक चार्शनी में डाल दे या फिर पूरा पक जाए ना मतलब दोनों सेट आपका अच्छे से बन जाए तो यहाँ पर मैंने इसे निकाल लिया है यह देख सकते हैं कलर कितना पढ़िया है तब हम क्या करेंगे जो बचेवे गुलाब जामून है वो भी डाल देंगे तो यहाँ पर तेल का टेमपरेचर आपको बहुत जादा हाई नहीं रखना है और गुलाब जामून को डालने क चमच से आप इसे गोल गोल घुमाना है यह देखे ऐसे तो बस इसी तरीके से हम सारे गुलाब जामून को फ्राई कर लेंगे और यहाँ पर चाशनी भी हमारी बन के दियार है अगर गुलाब जामून पकने में समय लगता है तो चाशनी वाली गैस जो है वो आप बंद कर और जब आप गुलाब जामून चाशनी में डाले तो चाशनी को हलका सा गरम कर ले तो यहाँ पर यह देखे इसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउना शुरू हो गया है तो यह तरीका आपको याद रखना होगा कि जब भी आप इसे फ्राई करे तो गैस का फ्लेम मीडियम या फिर हाई नहीं रखे बस आप इसे धीमी आजपे और ऐसे चमच से घुमा घुमा के पकाएं तो यह हमारे गुलाब जामून जो है वो बन के तेयार है यह देखे किता बढ़िया कलर है न है तो अब हम इन गुलाब जामून को डाल देंगे चाशनी में तो यहाँ पर क् एक देखे कुप के डाल सकते हैं या फूद कलर हैं और नहीं तो अगर आपके पास लिएयो है तो केसर डाल सकते हैं उससे वी पर आई ऑझे बढ़िया जीन डाल रहे हैं तो यहां पहले मैंने ऐसे इलाइची के दाने जो आते हैं वो सबको पसंद नहीं है लेकिन अगर आपको पसंद है तो आप इलाइची इसमें जरूर डाले तो यहां पे केसर डालने के बाद इसे मैंने मिला दिया ताकि चाशनी का कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो जाए अब हम इसमें डाल गुलाब जामून गुलाब जामून को आप गरम चाशनी में डाले तभी वो अंदर तक अच्छे से अब्जॉब होगी अगर आप ठंडे चाशनी में डाल देंगे तो इसे अब्जॉब करने में बहुत जादा समय लगीगा तो आप क्या करने एक साइड चाशनी बना और साइड इसे फ्राई कर ले और फ्राई करके तुरंत आप इसे चाशनी में डाल दे और ढखके एक घंटे के लिए छोड़ दे उसे में आपके गुलाब जामून जो है वो बन के तियार हो जाएंगे तो यहाँ पे मैंने इसे कवर कर दिया गैस को बन कर दे और इसे हम दो घ अच्छा आएगा क्योंकि उसे स्पेस मिलता है ना ऐसे एब्सॉफ करके फूलने के लिए तो यह हमारे गुलाब जामून जो है वो बन के तियार है तो यहाँ पर मैं आपको दिखाते हूं कलर तो बड़िया है यह दिखे सॉफ्टनेस एक्तम रूई के जैसा सॉफ्ट है म नहीं से भी नहीं लगेगा कि आपने इसमें मावा इस्तमाल नहीं किया है है ना मजिदर तो पनीर तो हमारे घर पे रहता ही है मैदा चीनी सब कुछ रहता है तो क्यों नहीं सासान तरीके से सुपर टेस्टी गुलाब जामून को हम बनाए बिना किसी एक्स्टर यह दिख सकते हैं ना एक दम बाजार जैसे गुलाब जामून तो यह हमारे सुपर टेस्टी गुलाब जामून बन के तियार है जो कि बहुत ही सॉफ्ट है बहुत ही अमेजिन है और चाशनी हमने ऐसी रखिए ना और अगर चाशनी बज जाती है तो आप इसमें आटा घोल कि इसका चीला भी बना सकते हैं मैं तो वही करती हूँ या फिस शकरपारा बना सकते हैं तो यह हमारे पनीर के बहुत सॉफ्ट और मज़िदार गुलाब जामून तेयार है जो कि आप किसी तवहार में बनाए या फिर नॉर्मली भी बनाए यह गुलाब जामून आपकी फै रिसपी को जरू ट्राइए करें यह गुलाब जामून आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा और यहां पे न मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ यह देखें बहुत यासानी से यह चम्मत चला गया और यह देखें है ना तो इतना अच्छा गुलाब जामून तो मार